पिछले लेक्चर में हमने एक गुफ्तगू शुरू की थी, the conceptions of death and dying, इसको कल्चर्स में क्या वेरिएशन है। तो बात वहीं से चलती है कि जहाँ ज़िंदगी एक हकीकत है, वहाँ यहाँ से चले जाना भी एक हकीकत है। और हालांकि हम इस हकीकत से गुज़रते रहते हैं रोज़मर्रा ज़िंदगी में, बिल्कुल डेथ हमारे आसपास इसी तरह होती है जिस तरह ज़िंदगी हमारे आसपास है, लेकिन इसके इर्द गिर्द फिर भी एक प्रोसेस है जिसको इंसान अपनी ज़ात में एब्ज़ॉर्ब कर भी चुका है डेथ को, लेकिन उसके बावजूद हर वक्त डेथ को एक सरप्राइज़ के तौर पे भी लिया जाता है। इसकी वजह एक बहुत बड़ी कायनाती हकीकत है कि जब एक लाइन क्रॉस इस ज़िंदगी से दूसरी ज़िंदगी में हो जाती है तो there is no turning back. इसलिए भी the most final reality of this world and our life is actually death. तो हमने कल्चरल हिसाब से कि अच्छी डेथ कैसी है और उसके लिए हर कोई ख्वाहिश रखता है। आगे चलते हैं कि जब डेथ हो जाती है तो इसके इर्द गिर्द मुख्तलिफ़ कल्चर्स में जो इजहार गम है, Grief Expression and Rituals हैं, वो क्या होते हैं। वार्डन ने एक डेफिनेशन दी है ग्रीफ की कि ये पर्सनल इमोशनल रिएक्शंस हैं, जैसे सैडनेस भी होती है, गुस्सा भी। ये हकीकत है कि आपको कई दफ़ा अपने ही पे गुस्सा आ रहा होता है क्योंकि बेबसी का एहसास होता है, जाने वालों के मामले में कोई गिल्ट होता है, कोई चीज़ें अधूरी रह जाने की वजह से ख़ुद पे गुस्सा आ रहा होता है, या कभी उनकी कोई अनफिनिश्ड चीज़ें होती हैं जिनकी वजह से आप उनकी तरफ भी कुछ नेगेटिव जज्बात रख सकते हैं। ये किसी भी लॉस के बाद ये जो इमोशंस का प्रोसेस है, ये एक पर्सनल इमोशंस का, इसको ग्रीफ कहा जाता है। पाकिस्तान में एक स्टडी हुई गवर्नमेंट कॉलेज में, डॉक्टर आमना ख्वाजा एंड डॉक्टर आसिर अजमल ने डेथ की जो रसूमात हैं उनको देखा। जाहिर है हम सब जानते हैं लोगों का जमा होना, इजहार अफसोस करना, कई दिनों तक खाना भेजना, दुआ के लिए कुरान पाक पढ़ना।
और कब्र पे जाना, कब्र के से एसोसिएटेड जो रिचुअल्स हैं, फिर घर से कौन रुखसत करने जाता है, लोगों का किसी की फ़ाइनल रुखसती यानी जनाजे में शामिल होना। आपने गौर नहीं किया होगा, लेकिन हम जैसे जैसे ये लिस्ट बनाते जाते हैं, ये हमारे अंदर एक स्क्रिप्ट बना हुआ है। हम उस वक्त ये नहीं सोचते कि पूछ लें क्या करना है, क्योंकि we all been through that. उसमें कुछ फैमिली के कल्चर्स में भी कभी वेरिएशंस होती हैं, लेकिन वो एक स्क्रिप्ट सा है जो हम सीख रहे होते हैं शुरू से अपने इर्द गिर्द देख के। तो ये सारे मरहले जो मैंने बताए हैं, इसके अंदर हम खुद ब खुद शामिल हो जाते हैं। तो उन्होंने बाकायदा एक इस पर रिसर्च की कि ये जो सारी रसूमात हैं, ये असल में हमें क्या, इसका साइकोलॉजिकल रोल क्या है, नफ्सियाती तौर पे इन चीज़ों का क्या रोल है। और उससे ये पता चला कि किसी के चले जाने के मौके पे जो रस्में, रिचुअल और चीज़ें की जाती हैं, उनका एक मकसद है। तीन तरह की चीज़ें, एक इमोशनल, एक सोशल और एक स्पिरिचुअल। आप जितना इस पे देखते जाएंगे, सोचते जाएंगे और मौत के मामले में शामिल हो रहे होंगे, तो आपको ये तीनों बातें याद आएंगी। इमोशनल यानी वो जो आप शॉक, डिसबिलीफ, सडन ऐसी कैफियत जिसमें यकीन ना आ रहा हो, बेयकीनी उसमें होते हैं, उसमें ये सारे रिचुअल बहुत मददगार साबित होते हैं, बहुत सपोर्ट देते हैं। ठीक है, एक कई दफ़ा आप एक ऐसी गैर यकीनी के होते हैं कि आपको लगता है कि आप दुनिया में हैं लेकिन आप किसी और आलम में मूव कर रहे हैं। फिर स्पिरिचुअल इसलिए कि जो गया है उसे भी, उसका सफ़र भी आसान करना है और ख़ुद अपने लिए भी, क्योंकि हम जो भेजते हैं वही कल को हमारी तरफ भेजा जाएगा। हमने जहाँ वो गया है वहाँ जो रियलिटी है, वहाँ कोई चीज़ जो उसको पहुँच सकती है जिसको हमने कंसेप्चुलाइज किया है सवाब की शक्ल में। अब ये बहुत ख़ास तौर पे मुस्लिम कॉन्सेप्ट है। ओल्डर क्रिश्चियनिटी में ये कॉन्सेप्ट था, लेकिन मैंने इसको बहुत डिस्कस होते नहीं सुना मॉडर्न वेस्टर्न वर्ल्ड में, जो ओरिजिनली क्रिश्चियन वर्ल्ड थी। बिरीवमेंट जो है वो ऐसा एक्सपीरियंस है जो किसी प्यारे की डेथ के बाद आप एक्सपीरियंस करते हैं। मॉर्निंग या सोग मनाना वो प्रोसेस है जिसके ज़रिए हम अपने दुख का इजहार करते हैं, और कल्चर जो है उसमें accepted forms of grief expression होता है। मर्दों को अक्सर वो गले भी मिलेंगे, सैडनेस भी होगी, लेकिन बहुत ऊंची आवाज़ में जो बैन करना या रोना या मातम करना, वो कभी तो।
ज़्यादा किया जाता था, अब वो कम हो गया, ख़ास तौर पे कल्चर्ड, जिसको हम अर्बन या एजुकेटेड लोग कहते हैं। लेकिन अगर कभी आप गांव में जाएं तो वहाँ पे आपको एक ज़रूरी बात समझी जाती है कि आप दाखिल ही हो जनाजे वाले घर में तो आप ऊंचा ऊंचा नहीं चाचा जी, नहीं चाचा जी। अब I found it always absurd that चाचा जी has gone and the life has ended. उस नहीं का मतलब समझ नहीं आया, क्योंकि नहीं हम उनको तो नहीं कह रहे, nobody has power over death, तो वो शायद हम उनको नहीं कह रहे तो क्या जान लेने वाले को कह रहे हैं। So I found that a very absurd मातम एंड Grief Expression. इसी तरह स्टेजेस हैं या टास्क्स हैं, इसके बारे में दो तरह की बातें हैं। ये कही जाती हैं कि कुछ टास्क हैं, उस दुनिया में जीना सीखो जहाँ से कोई जाने वाला चला गया है, उसके इर्द गिर्द जो सारी गुफ्तगू है उसको एक पॉजिटिव साइड पे रखें बजाय उसको सैडनेस के साथ रखने के। और इस तरह की वन टू थ्री फोर टास्क्स भी डिफाइन की गई हैं और इसको स्टेजेस भी कहा जाता है। पहली स्टेज शॉक, दूसरी स्टेज एक्सेप्टेंस, तीसरी stage attending to the cues around the lost person, और उसको फिर एक रियलिटी को एक्सेप्ट करना, उससे अकोमोडेट करना, and then moving beyond that. And moving beyond that हमारे फेथ में ये होता है कि आप खुद भी जाने को तैयार हैं और आप कहते हैं मुलाकात तो होनी है वहाँ जाके। This has provided comfort to lot of people that I know when they went, including me, when you lose someone जिनके बगैर आप रहने का तसव्वुर भी नहीं कर सकते। तो कल्चर्स में बिरीवमेंट में फ़र्क है। आपको कब्रें जैसे नज़र आती हैं, उन पे जाने के रिचुअल्स नज़र आते हैं, सवाब के नज़र आते हैं। आ, हम सब जानते हैं कि पहले जनाज़ों में औरतें नहीं जाती थी हमारे कल्चर में, लेकिन अब मैं पिछले कुछ सालों से देख रही हूँ कि ना सिर्फ ख़वातीन बच्चियाँ अपने वालिद, भाई, वालदा के जनाजे में खड़ी होती हैं नमाज जनाजा में, बल्कि वो कब्रिस्तान भी जाती हैं। अपनी ज़िंदगी के बेशतर हिस्से में हम बैठ के इंतज़ार करते थे जब हमारे भाई, वालदैन, बेटे कंधों पे उठा के किसी को छोड़ने जाते थे कि जब मर्द वापस आएंगे तो सब इकट्ठे बैठेंगे, कुछ बातें भी होंगी, कुछ खाना पीना भी होगा। ये सारे रिचुअल्स हैं जो शादी के इर्द गिर्द होते हैं। कुछ कल्चर्स या रिलीजन्स में बेटा सर शेव कर लेता है जब उसका बाप फौत होता है, मसलन ये आपको इंडिया में नज़र आएगा। मॉर्निंग फैमिली जो है वो रिश्तेदारों को खाना खिलाती है, सदका खैरात देती हैं, फ्रूट या फूड, और तब नहीं।
जाने वाले के जाने के बाद तक हम ये समझते हैं कि ये उसकी तरफ जाएगा और उसको इसका सवाब पहुंचेगा। एंड बाय द वे, इसके अंदर भी काफ़ी इख्तलाफ हमारे ही कल्चर में पाया जाता है कि क्या सदका जारिया है, क्या पहुंचता है, क्या नहीं पहुंचता। जो कुरान पढ़ लिया, नेक अमाल कर लिए, वो साथ ले गया, आपके कुछ करने से उसको नहीं पहुंचेगा। अच्छा, यही गुफ्तगू दूसरे कल्चर्स में मैंने बिल्कुल मुस्लिम कल्चर में सुनी है, बुद्धिस्ट में सुनी है, पुराने हिंदुओं में सुनी है, लेकिन मैंने मॉडर्न वेस्ट जिसमें क्रिश्चियंस है उसमें ये सवाब पहुंचाना, उनके लिए कुछ करना, इसकी गुफ्तगू और इसके जो एक्टिविटीज़ हैं मैंने बहुत कम पाई हैं, क्योंकि मेरा काफ़ी वास्ता रहता है नॉर्थ अमेरिकन यूरोपियन सोसाइटी से, मुख्तलिफ़ रिश्तेदारियों की वजह से, मुख्तलिफ़ रिसर्च की वजह से। तो ये गुफ्तगू कॉमन डायलॉग में नहीं देखी। लेकिन प्यार का इजहार करना, ग्रीफ में किसी के गम में शरीक होना, रोना, गुस्सा कभी इस बात पे आना, ये काफ़ी यूनिवर्सल है। और जो दुख का प्रोसेस है किसी के चले जाने का, उसमें अल्फाज की ज़रूरत नहीं होती, ना उसमें कल्चर होता है। तमाम इंसान उसमें जब एक दूसरे की तरफ देखते हैं तो उन्हें पता है कि किसी के चले जाने का दुख क्या होता है, अपनी मौत का खौफ क्या होता है, मौत कैसी रियलिटी है, मौत के मुकाबले में बहादुरी क्या चीज़ है और मौत को दोस्त बनाना क्या चीज़ है। तो ये सारा जो बातें हैं वो अक्सर कल्चर्स एक दूसरे से इंट्यूटिवली इन चीज़ों को समझते हैं और शेयर करते हैं।